पिछली क्लास में आपने यहाँ पर जाना था कि हुंड नियम क्या होता है और हमने जितने भी संभावित सिधान्त थे किसके बारे में Electronic Vinyas के बारे में वो पूरे पढ़ लिये थे और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Electronic Vinyas किसी भी परमानु का electronic विन्यास हम निकाल पाएंगे जितने भी हमने सिध्धान्त यहां पर पड़े हैं उनको जान करके तो आज की गलास में बात करेंगे परमानु करमांग एक से लेकर के 10 तक के electronic विन्यास के बारे में तो आईए शुरू करते हैं अच्छा जी यदि हम बात करते हैं सबसे पहले परमानु करमांग की तो सबसे पहला परमानु करमांग पर कौन सा तत्व आता है तो आप बोलेंगे सर सबसे पहले एक नमबर परमानु करमांग पर हाइड्रोजन आता है अच्छा जी हाइड्रोजन की दी बात करते हैं तो हाइड्रोजन में इलेक्ट्रोन भी कितने होंगे तो आप बोलेंगे सर्फ परमानु करमांग जितने होते हैं उतने ही क्या होते हैं इलेक्ट्रोन वहाँ पर उपस्तित होते हैं उस परमानु में अच्छा जी अब hydrogen की बात की जाए तो hydrogen में electron भी कितना होगा सर electron कितना होगा यहाँ पे एक ही रहेगा और वह सबसे पहले और वह सबसे पहले n प्लस l रूल के और बोल सकें कि आप बहु सिद्दान्त की अनुसार वह सबसे पहले किसमें जाएगा तो आप बोलेंगे सर लोवर एनरजी वाले कक्षक में जाएगा यानि कि जिसकी उर्जा कम होगी उसमें वो जाएगा तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने एक करम लिख दिया है किसका कक्षकों का करम लिख दिया है उर्जा का 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S और लास्ट में 3D तक हमारा काम हो जाएगा 30 तक ठीके जी तो आईए बात करते हैं इसकी तो इसमें जो एक इलेक्ट्रोन है न वो किसमें जाएगा भाई मेरे 1S में तो उसका विन्यास किस तरह से लिखा जाएगा हमें हुंड नियम का भी ध्यान लखना है कक्षकों को भरने के लिए ठीक है पक्की बात है तो देखो यदि हम इसकी बात करते हैं यहाँ पे 1S की तो 1S में क्या होगा एक एलेक्ट्रोन है तो एक एलेक्ट्रोन है तो इसको ऐसे भर दो ठीक है एक एलेक्ट्रोन मेरा भर ग जाला है और यहां पर परमानु कर्मान के दो है तो इलेक्ट्रों भी कितने होंगे उसमें सर्फ दो इलेक्ट्रों होंगे तो दो इलेक्ट्रों इसमें हम डाल सकते हैं और आपको पता है जैसा कि जो एस है ना जो एस उपकोश है वो कितने कितने यहां पर एस कक्षक जो है व तो इसी तरीके से आगे देखना चाहें, तो इसको भरना चाहूं, तो किस तरह से इसको भर सकता हूं, देखना भई, एक एलेक्ट्रोन ऐसे आया, अगला इलेक्ट्रोन इस तरह से opposite spin में यहाँ पर आ जाएगा, ठीके जी, यानि कि जो इनका चक्रन रहेगा न, वो हमें क्या करना है, opposite रखना है, तो आपने एक बात पहले देखिए होगी, फिर से याद दिला दूँ, जो अयुगमित एलेक्ट्रोन्स रते हैं, वो तो समान चक्रन वाले रते हैं, लेकिन जो युगमित एलेक्ट्रोन्स रहेंगे न, वो क्या होंगे भई, मेरे, विपरीत चक्रन मे देखना भाई मेरे लिथियम में क्या होगा यहाँ पर सब 3 एलेक्टरोन होते हैं ठीके तो क्या एगा इसका 1s2 अच्छा अब यदि हम बात करें आगे 2s तो आप देखेंगे सब 2 एलेक्टरोन तो हमने किसमें डाल दिया 1s में डाल दिया ठीके अब 2s के लिए कितना बचा ह है यहाँ एक यहाँ पर हम डाल देगे ठीके जी बड़े आगे तो देखो यहीं इसकी बात करते हैं तो देखना है यहाँ पर क्या लिखा हुआ है अब 1s में 2 डालने यहाँ तो 2 डाल दो अच्छा जी 2s में कितने डालने एक डालने तो एक एलेक्टरोन आप आराम से यहा अब अगली बात करते हैं यहां पर किसकी अगला परमाणूंग अगला तत्तु जो है मारे पास में कुछ से बरेलियम अच्छा बरेलियम की दी बात की जाए तो आप बोलेंगे सर वन एस तो आएगा याएगा लेकिन एक इलेक्टरन बढ़ गया तो इसलिए क्या कर दो यहां उन में क्या हो रहा है मेरा भाई एक पूरे के पूरे वह फुल हो गया है ठीके जी यानि कि यहां पर क्या हो जाएंगे फुल हो जाएंगे पूरी तरीके से अब जैसे यह फुल हो गया तो यहां पर दोनों को क्या हो जाएंगे युगमित हो यानि कि यह क्या हो गए पेर ह होगे तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि fully fill होगे ना तो इनका भी चक्रन विपरीथ है और इनका भी चक्रन यहाँ पर विपरीथ है यानि कि यह वाली संभव न वह सकती है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है चलो जी, अब आगे लेते हैं कहानी को चलो गई इसके हम बात करें, बेरिलियम के बाद में बोरोन की, बोरोन की कहानी में क्या होगा सब 1S, 2S और उसके बाद में क्या आता है मेरा भाई, 2P तो आप देख पाते हैं यहां पर कि सर, इसमें 2 तो इसमें आ जाएंगे 2S में आ जाएंगे, लेकिन यदि P की बात की जाए, तो सर, P में कितने आएंगे तो आप बोलेंगे सर, परमानुक्रमांग 5 है एलेक्ट्रोन 5 होंगे, तो कितना डाल दो मेरा भाई, यहां पर, एक डाल दो, ठीके अब इसको भरो, कैसे भरेंगे इसको इसको यदि भरने की बात कही जाए, तो देखना भई, यहां पर सर, ये तो वेसा का वेसा ही रहेगा ठीके, लेकिन अगला वाला कहां पर आ जाएगा, यहां पर आ जाएगा अब हुंड नियम यहां से आ जाएगा कौन सा नियम आएगा, अब हुंड नियम यहां पर आने वाला है, बस आ ही गया देखना, किस तरह से हुंड नियम को हम यहां पर एक्स्पेन करते हैं कार्बन की हम बात करते हैं 1S, 2S 2P, अच्छा जी S में कितने हैं? 2 इस S में कितने हैं? 2 अच्छा जी, सर 2P में कितने आएंगे सर यहां पर? 2 आएंगे ठीके, क्योंकि पहले कितने थे? 1 थे अब यहां पर यहां पर इन कक्षोगों को भरना चाहूँ तो कक्षोगों किस तरह से भर सकता हूँ? देखना भई मेरे सर, यह तो इसी प्रकार से रहेंगे अब एक यह तो पहले वाला था ठीके? यह तो कहां तक चल रहा था? बोरोन तक भी ऐसे चल रहा था क्या सर, अब यहां पर इसमें ऐसे कर दे क्या? नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि हमने हुंट नियम पढ़ा है कि अयुघमित इलेक्ट्रॉंस जो होता है न वो अपने आपको ज़्यदा इस्टेबल मांते है यानी कि इलेक्ट्रउंस हमेशा अयुघमित रहना पसंद करते हैं तो जहां तक पर स्बशीबल हो न, उनको क्या रखो? अईुघमित ही ही रखो जो पहले था, यानि कि अयुगमित इलेक्ट्रोनों का चक्रन समान रहेगा और यदि हम बात करते हैं युगमित की युगमित का जो चक्रन रहेगा, वो क्या होगा मेरा भाई, विपरीत होगा, इस बात को आप देख लेना, ठीके, चलो बढ़े आगे, हाँ जी इस कहानी को थोड़ा सा और आगे ले करके चलते हैं तो आप बोलेगे सब नाइट्रोजन में इतनी मेनत करना है यहां से यहां तक तो एक ही रहेगा, बस यह वाली कहानी चेंज हो जाएगी, कितना है यहां पर होता है, ठीके, चलो बढ़े अब कहानी को थोड़ा सा और आगे इसको रेखेंगे यहां पर सर, ओक्सीजन के हम बात करते हैं, तो सर, ओक्सीजन यहां से यहां तक तो सेम रहेगा, सिर्फ यहां पर तो यहां पर आगे, थोड़ा परिवर्टりत हो जाएगा, तीन की जागा कितना हो जाने बाला है यहां पर चार हो जाने बाला है और इसी प्रकार से हैं यहां पर हम więc आप यहां पर डाल दो यहां पर डाल दो बात एक ही है बस याद रखना है कि चक्रन अब कितना क्या आजाएगा अब अगर हम बात करते हैं तो इस वाले की सर वैसा का वैसा रहेगा पहले तो अब अगरा इसमें डाल दो बात यह की है यह लो अच्छा जी इसकी बात करें तो यह कि एस से हो जाएगा यह और यहां पे एक electron extra यहां पे हो जाएगा किसमें विपरीत चक्रण में ठीक है तो इस प्रकार से आप देख पा रहे हैं कि हमने 10 के 10 जो यहां पे परमानुक्रमांग एक से लेकर 10 तक के जितने भी तत्व हैं उनके electronic विन्यास यहां पे लिख लिए तो आप देख सकते हैं इनले से लेकर को लिखेंगे अगली क्लास में आपको बदांगा अठार तक को sent के बारे में तो जुड़े हैं मेशन के साथ में धन्य बात